नमस्कार, Hindi कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज की वीडियो कक्षा बारहवीं के लिए है। बहुत से विद्यार्थियों का ये निवेदन था कि कक्षा बारहवीं का सैंपल पेपर बनाइए। आपकी pre board टू की जो परीक्षा संपन्न हुई है उसी की उत्तरमाला पर हम चर्चा करेंगे। बिना देरी किए हम प्रश्न पत्र प्रारंभ करते हैं। प्रश्न पत्र के प्रारंभ में देखिए आपको कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं कि यह प्रश्न पत्र दो खंडों में विभाजित है, खंड अ और खंड ब। खंड अ में आपको सभी बहुविकल्पीय प्रश्न दिए जाएंगे और खंड ब आपका सब्जेक्टिव अर्थात वर्णनात्मक होगा। खंड अ में आपको आठ प्रश्नों के लिए कुल चालीस बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे और खंड ब जो कि आपको निर्देशानुसार उन प्रश्नों को ध्यान से पढ़कर उनके उत्तर देने होंगे। तो प्रश्न पत्र के दोनों खंडों को मिलाकर आपके कुल प्रश्नों की संख्या होगी सोलह है। तो इसीलिए निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास कीजिए। खंड अ में हम देखते हैं जो कि हमारे बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित है। पहला प्रश्न है आपका अपठित गद्यांश जो कि पांच अंक का है। साहित्य का आधार जीवन है, इसी आधार पर साहित्य की दीवार खड़ी है। उसकी अटारियां, मीनार और मकान बने हुए हैं, लेकिन बुनियाद मिट्टी के नीचे दबी पड़ी है। जीवन परमात्मा की सृष्टि है, इसलिए सुबोध है, सुगम है और मर्यादाओं से परिमित है। जीवन परमात्मा को अपने कामों का जवाबदेह है या नहीं हमें मालूम नहीं, लेकिन साहित्य मनुष्य के सामने जवाबदेह है। इसके लिए कानून है जिनके वह इधर-उधर नहीं जा सकता। मनुष्य जीवन पर्यंत आनंद की खोज में लगा रहता है। किसी को यह रत्न द्रव्य के रूप में मिलता है, किसी को भरे पूरे परिवार में, किसी को लंबे चौड़े भवन में, किसी को ऐश्वर्य में, लेकिन साहित्य का आनंद इस आनंद से ऊंचा है। इसका आधार सुंदर और सत्य है। वास्तव में सच्चा आनंद सुंदर और सत्य से मिलता है। उसी आनंद को दर्शाना, वही आनंद उत्पन्न करना साहित्य का उद्देश्य है। अब इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर हम देखेंगे। साहित्य और जीवन में गहरा संबंध है क्योंकि इसका सही जवाब होगा जीवन का मुख्य आधार साहित्य है। मनुष्य किसकी खोज में जीवन भर लगा रहता है? मनुष्य आनंद की खोज में जीवन भर लगा रहता है। साहित्य के आनंद का आधार है सुंदर और सत्य को पाना।
चौथा प्रश्न, परिमित का अर्थ है सीमित। पांचवा प्रश्न देखिए, साहित्य किसके सामने जवाबदेह है? सही उत्तर होगा मनुष्य। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी आपका पांच अंक का है, मतलब पांच अंक का अपठित गद्यांश और पांच अंक का आपका अपठित पद्यांश। ध्यानपूर्वक सुनिए। हर किरण तेरी संदेश वाहिका, पवन गीत तेरे गाता, तेरे चरणों को छूने में ललायित हिमगिरी का माथा। तुझसे ही सूर्य प्रकाशित है, आलोक सृष्टि में तेरा है, संपूर्ण सृष्टि का रोम रोम चिर ऋणी उपासक तेरा है। अगणित आकाश गंगाएं नन्ही बूंदे तेरे आगे, तू आदि अंत से मुक्त काल अस्तित्वहीन तेरे आगे। हे जग नियंता जगत पिता, है व्याप तेरा कितना ईश्वर, तेरे चरणों में नतमस्तक कितनी धरती कितने अंबर। तो इस पर आधारित प्रश्नोत्तर देखिए। ईश्वर के चरण चूमने के लिए कौन ललायित रहता है? तो सही जवाब है हिमगिरी। किसका रोम रोम तेरा चिर ऋणी है? सही जवाब संपूर्ण सृष्टि। जगत पिता किसे कहा गया है? जगत पिता ईश्वर को कहा गया है। चौथा प्रश्न, सत्य कथन पर सही का चिन्ह लगाइए। ईश्वर के चरणों में धरती अंबर नतमस्तक है, तो पहला विकल्प सही है। प्रश्न संख्या पांच, संपूर्ण सृष्टि का रोम रोम में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर देखिए बच्चों कि शब्द की पुनरावृत्ति है और जहां पर शब्द बिना अर्थ बदले रिपीट होता है, दोहराया जाता है, तो वहां पर पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। तो सही जवाब होगा घ विकल्प पुनरुक्ति प्रकाश। प्रश्न संख्या तीन, ये आपके काव्यखंड पर आधारित है। काव्यखंड पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए, जो कि पांच अंक के होंगे। पहला प्रश्न है, कैमरे में बंद अपाहिज कविता के कवि हैं रघुवीर सहाय। दूसरा प्रश्न, सीधी बात भी किसके चक्कर में फंस गई? तो सही जवाब होगा भाषा के। तीसरा प्रश्न, निराला ने जीर्ण बाहु किसे कहा है? यहाँ पर कृषक को कहा गया है। प्रश्न संख्या चार, बगुलों का कौन सा सौंदर्य अपने आकर्षण में बांध रहा है? तो इसका सही जवाब होगा पंक्तिबद्ध सौंदर्य। पांचवा प्रश्न, उषा कविता में उषा का जादू किससे टूटने की बात कही गई है? तो सूर्योदय। जब सूर्योदय हो जाता है तो उषा का जादू टूट जाता है। प्रश्न संख्या चार, गद्य पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आपके काव्यखंड से भी पांच अंक के प्रश्न है और गद्य खंड से भी पांच अंक के प्रश्न है। पहला प्रश्न, शिरीष का वृक्ष कहाँ से अपना रस खींचता है? वायुमंडल से। दूसरा प्रश्न, बाजार दर्शन पाठ के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब होगा जैनेन्द्र कुमार। तीसरा प्रश्न, लेखक बचपन में किस सभा का उपमंत्री था? तो इसका सही जवाब होगा कुमार सुधार सभा।
लेखक ने काल्पनिक जगत की वस्तु किसे कहा है? सही जवाब है समता को। भक्तिन का विवाह किस उम्र में हुआ था? तो सही जवाब है पांच वर्ष। इसी से संबंधित एक और प्रश्न पर ध्यान दीजिएगा। भक्तिन का विवाह हुआ था पांच वर्ष की आयु में और भक्तिन का गोना हुआ था नौ वर्ष की आयु में। प्रश्न संख्या पांच, वितान भाग दो पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, यशोधर बाबू दफ्तर में किस पद पर थे? तो सही जवाब है सेक्शन ऑफिसर। दूसरा प्रश्न, आनंदा दत्ताजी राव से मिलने क्यों गया? तो सही जवाब होगा अपनी पढ़ाई की बात करने, क्योंकि उसके पिता उसे आगे नहीं पढ़ाना चाहते थे और उन्हें लगा कि अगर वो दत्ताजी से मिल जाएंगे तो हो सकता है कि उनके पिता उनकी पढ़ाई के लिए आगे बात बढ़ा सकें। तीसरा प्रश्न, लेखक के दादा अपना कोल्हू सारे गांव में सबसे पहले क्यों चलाते थे? ताकि उन्हें गुड़ की ज्यादा कीमत मिल सके। तो सही जवाब है गुड़ की ज्यादा कीमत के लिए। चौथा प्रश्न, सिंधु घाटी में व्यापार व खेती कैसी थी? सही जवाब है उन्नत। पांचवा प्रश्न, मोहनजोदड़ो की सभ्यता और संस्कृति किसकी शोभा बढ़ा रही हैं? तो सही जवाब है अजायब घर। प्रश्न संख्या छह, अभिव्यक्ति एवं माध्यम पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी पांच अंक के हैं। पहला प्रश्न है, भारत में इंटरनेट पत्रकारिता करने वाली पहली वेबसाइट है तहलका डॉट कॉम। दूसरा प्रश्न, भारत में पहला छापाखाना कहाँ पर स्थापित हुआ था? सही जवाब है गोवा में। तीसरा प्रश्न, समाचार लेखन में कितने ककार होते हैं? तो सही जवाब है छह। चौथा प्रश्न, रेडियो कैसा माध्यम है? रेडियो श्रव्य माध्यम है। पांचवा प्रश्न, विशेषीकृत रिपोर्टिंग करने वाला रिपोर्टर क्या कहलाता है? तो सही जवाब है विशेष संवाददाता। प्रश्न संख्या सात, व्याकरण पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी पांच अंक के हैं। पहला प्रश्न है, अत्याचार का संधि विच्छेद है अति जमा में आचार। ख विकल्प ठीक है, अति जमा में आचार। दूसरा है, पीतांबर में कौन सा समास है? बहुव्रीहि। और पीतांबर का विग्रह क्या होगा? पीत है अंबर जिसका, अर्थात श्री कृष्ण। तो जो योग रूढ़ शब्द होते हैं वो बहुव्रीहि समास के लिए होते हैं। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चुनाव कीजिए। तो सही जवाब है उस बच्चे को नजर लग गई है। प्रश्न संख्या चार, आज तुमने नया पोशाक पहनी है, इस वाक्य में क्या दोष है? तो सही होगा, वाक्य तो शुद्ध रूप में होगा कि आज तुमने नई पोशाक पहनी है, तो लिंग संबंधी दोष है यहाँ पर।
प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित कॉलम ए और ब का मिलान करके उसे समास का हमें सही उत्तर ढूंढना है समास के बारे में। तो यहाँ पर देखिए, बेकाम समास होता है अव्ययी भाव। दूसरा है कर कमल, कर रूपी कमल, यहाँ पर विशेषण का प्रयोग किया गया है, हाथ को कमल के समान बताया गया है, तो यहाँ पर कर्मधारय समास। चौराहा, जिसका पूर्व पद संख्यावाची हो तो वहां पर द्विगु समास होता है। और माता पिता द्वंद्व समास, जहां पर दोनों ही पद प्रधान होते हैं वहां पर द्वंद्व समास। तो सही विकल्प होगा क विकल्प पहला। प्रश्न संख्या आठ, नैतिक शिक्षा पर आधारित निम्नलिखित बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये भी पांच अंक के हैं। शिकार करते समय राजा का कौन सा अंग कट गया? तो सही जवाब होगा अंगुली। गीता में किसका अद्भुत संगम है? उपर्युक्त सभी, अर्थात ज्ञान, कर्म, उपासना सभी का। महात्मा बुद्ध के पिता का क्या नाम था? महात्मा बुद्ध के पिता का नाम था शुद्धोधन। भाग्य पर ही निर्भर रहने वाली मछली का क्या नाम था? यद भविष्य। यहाँ पर प्रिंटिंग मिस्टेक है तो यद भविष्य होना चाहिए। प्रश्न संख्या पांच, अब्दुल हमीद को मरणोपरांत किस पद से सम्मानित किया गया? सही जवाब है परमवीर चक्र से। अब हम आते हैं सब्जेक्टिव पार्ट पर, खंड ब पर। प्रश्न संख्या नौ देखिए, निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा बच्चों कि आपको दोनों ही प्रकार के प्रश्न दिए जाएंगे। आपको सप्रसंग व्याख्या भी दी जाएगी और पद्यांश पर आधारित प्रश्नोत्तर भी दिए जाएंगे। तो इनमें से जो भी आपको बहुत अच्छे प्रकार से आता हो, सोच समझकर उसी का जवाब देना। सप्रसंग व्याख्या में मूल्यांकन किस प्रकार से होगा? आपको प्रसंग लिखना है, फिर उसके बाद आपको उसकी व्याख्या बतानी है और अंत में आपको इसका काव्य सौंदर्य बताना है। पहला देखिए सप्रसंग व्याख्या। आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी हाथ पे झुलाती है, उसे गोद भरी, रह रह के हवा में जो लोका देती है, गूंज उठती है खिलखिलाते बच्चे की हंसी। तो यहाँ पर देखिए बच्चों कि इसमें आप प्रसंग लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी Hindi की पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो के काव्य खंड से रुबाइयों से ली गई है और इसके कवि हैं फिराक गोरखपुरी। तो प्रस्तुत पंक्तियों में एक माँ का बच्चे के प्रति प्रेम दर्शाया गया है। तो आप क्या इसमें विस्तार से कैसे लिखोगे, व्याख्या किस प्रकार से लिखेंगे आप कि माँ अपने बच्चे को आंगन में लेकर खड़ी है और उसे चांद का टुकड़ा, माँ प्रेम स्वरूप अपने बच्चे को चांद का टुकड़ा कहकर संबोधित करती है कि अपने चांद के टुकड़े जैसे बेटे को आंगन में लेकर खड़ी है और हाथों में झुलाती है और कभी-कभी वो उसे रह रहकर हवा में उछाल देती है। और जब माँ उस बच्चे को हवा में उछालती है तो बच्चा रोता नहीं है, बच्चा आश्वस्त है कि उसकी माँ उसे संभालने के लिए उसकी माँ के हाथ है नीचे। तो वो जब डरेगा नहीं तो क्या होगा, बच्चा खिलखिलाएगा, हंसेगा और उसकी खिलखिलाते हुए बच्चे की जो हंसी है, वो गूंज है, वो वातावरण में फैल जाती है। काव्य सौंदर्य देखिए, लोक भाषा का मिश्रित रूप है। भाषा भावों के अनुरूप सहज, सरल व प्रवाह युक्त है। रह रह पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार का प्रयोग किया गया है। वात्सल्य रस मतलब जहां पर माता का बच्चे के प्रति प्रेम दर्शाया जाता है वहां पर वात्सल्य वर्णन है, वात्सल्य रस का प्रयोग किया गया है। और चित्रात्मकता कह सकते हैं हम, शैली चित्रात्मकता प्रयोग की गई है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बच्चा खिलखिला रहा है, माँ उसे हवा में उछालती है तो बच्चे की हंसी या किलकारी गूंज उठती है। और प्रसाद गुण का वर्णन है। अब इसी प्रश्न के अथवा भाग पर आते हैं। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर संबंधित प्रश्नों के उचित उत्तर दीजिए। बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, यह ध्यान परों में चिड़िया के भरता कितनी चंचलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो पहला प्रश्न है इसका कवि और कविता का नाम। कवि हैं इसके हरिवंश राय बच्चन और कविता है एक गीत, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। बच्चे किस आशा से नीड़ों से झांक रहे हैं, उन्हें क्या उम्मीद है कि बच्चे ये उम्मीद, इस उम्मीद में बैठे हैं कि उनकी माँ उनके लिए खाना लेने के लिए गई है और वो जल्दी ही लौट आएगी। बच्चे इस उम्मीद में है कि उनकी माँ उनके लिए जल्दी से खाना लेकर आएगी। चिड़ियों के घोंसलों से किस दृश्य की कल्पना की गई है? हम कह सकते हैं कि छोटे-छोटे बच्चे चहक रहे हैं और वे इस उम्मीद में हैं कि उनकी माँ उनके लिए जल्दी से खाना लेकर आएगी। तो यहाँ पर चिड़िया गई है खाना लेने के लिए और वहां पर बच्चे उनके राह ताक रहे हैं कि माँ जल्दी से आएगी और वो खाना लेकर आएगी। चिड़ियों के पंखों में चंचलता क्यों उत्पन्न हो जाती है? यहाँ पर एक माँ का बच्चे के प्रति प्रेम भी दर्शाया गया है। चिड़िया को ये लगता है कि उसके बच्चे घोंसले में खाने का इंतजार कर रहे होंगे और वे उसकी उम्मीद में बैठे हैं कि माँ जल्दी से उनके पास पहुंच जाए, इसीलिए उसके पंखों में चंचलता का भाव उत्पन्न हो जाता है। चिड़ियों को क्यों लगता है कि दिन जल्दी जल्दी ढल रहा है? यहाँ पर हम कह सकते हैं चिड़िया अपने बच्चों के लिए खाना लेने के लिए गई है। उसे लगता है कि उसके बच्चे घर पर भूखे होंगे। अपने बच्चों के विषय में सोचकर जो चिड़िया है उसके परों में फड़फड़ाहट भर जाती है और वे जल्दी से जल्दी अपने नीड़ों की ओर लौट जाना चाहती हैं। प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। ये भी पांच अंक का आपके। जिस प्रकार से आपको पद्य खंड में विकल्प दिए गए हैं, एक सप्रसंग व्याख्या के लिए और दूसरा पद्य पर आधारित प्रश्नोत्तर, उसी प्रकार से गद्य खंड में भी आपको इसी प्रकार से विकल्प दिए गए हैं, एक गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या और अथवा में गद्यांश पर आधारित प्रश्नोत्तर। गद्यांश पर आधारित सप्रसंग व्याख्या लिखते समय आप ध्यान दीजिएगा, उसका प्रसंग जरूर लिखिएगा, जो आपको गद्यांश दिया गया उससे पूर्व क्या है और लेखक इस गद्यांश के बारे में क्या कहना चाहते हैं, और साथ में विशेष जरूर लिखिएगा, उसी आधार पर आपका मूल्यांकन होगा। इसमें अथवा में संबंधित प्रश्नों पर उत्तर देना है। लुट्टन के माता-पिता उसे नौ वर्ष की उम्र में ही अनाथ बनाकर चल बसे थे। सौभाग्यवश शादी हो चुकी थी, वरना वह भी माँ-बाप का अनुसरण करता। विधवा सास ने पाल पोस कर बड़ा किया। बचपन में वह गाय चराता, धारोष्ण दूध पीता, कसरत किया करता था। गांव के लोग उसकी सास को तरह-तरह की तकलीफ दिया करते थे। लुट्टन के सिर पर कसरत की धुन लोगों से बदला लेने के लिए ही सवार हुई थी। नियमित कसरत ने ही किशोरावस्था में उसके सीने और बाहों को सुडौल तथा मांसल बना दिया था। अब इस पर आधारित प्रश्नोत्तर देखिए। पाठ व लेखक का नाम लिखें। पाठ है ये आपके पहलवान की ढोलक और इसके लेखक हैं फणीश्वरनाथ रेणु। दूसरा प्रश्न, किस आयु में लुट्टन अनाथ हो गया था? तो यहाँ पर देखिए, इसमें गद्यांश में भी लिखा हुआ है, लुट्टन के माता पिता उसे नौ वर्ष की आयु में ही अनाथ छोड़ गए थे। तीसरा प्रश्न, लुट्टन ने पहलवानी क्यों शुरू की? यहाँ पर उत्तर क्या लिखेंगे आप कि गांव के लोग उसकी विधवा सास को परेशान करते थे। लुट्टन के सिर पर कसरत की धुन लोगों से बदला लेने के लिए ही सवार हुई थी। बचपन में लुट्टन का पालन पोषण किसने किया? बचपन में लुट्टन का पालन पोषण उसकी विधवा सास ने किया। पांचवा प्रश्न, नियमित कसरत से लुट्टन के शरीर का क्या प्रभाव हुआ? उत्तर क्या लिखेंगे? नियमित कसरत ने किशोरावस्था में ही उसके सीने और बाहों को सुडौल तथा मांसल बना दिया था। प्यारे बच्चों, मैं यहाँ पर आपको एक सलाह देना चाहूंगी कि आप कोशिश कीजिएगा कि गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के ही उत्तर दीजिएगा, क्योंकि उसमें आपके अंक बढ़ने की संभावना है। लेकिन इसमें आपको आपको पाठ और लेखक का नाम अवश्य याद होना चाहिए, कवि या कविता का नाम अवश्य याद होना चाहिए। तो गद्यांश पर आधारित जब प्रश्नों के उत्तर दो तो आपको एक चीज याद ही याद रखनी है, पाठ व लेखक का नाम परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। तो इसलिए इन चीज़ों को याद रखिए। और बाकी के जो चार क्वेश्चन दिए गए वो गद्यांश पर आधारित है, तो इसलिए स्कोरिंग कौन सा होगा आपका? गद्यांश पर आधारित प्रश्नोत्तर। अब हम आते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह पर। निम्नलिखित दो अप्रत्याशित विषयों में से किसी एक पर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में रचनात्मक लेख लिखिए। तो यहाँ पर आपको दो टॉपिक दिए गए हैं, परीक्षा के दिन, मीठी वाणी, एक औषधि। तो इसमें से आप दोनों में से कोई भी एक करना है। एक चीज ध्यान रखना बच्चों, यहाँ पर अथवा में दिया हुआ है कि यहाँ पर प्रश्न संख्या ग्यारह में आपको कुल चार प्रश्न दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर एक चित्र पर आधारित प्रश्न हो गया और एक यहाँ पर ये तरुण से संबंधित प्रश्न दिया गया है कि आप सोलह वर्ष के तरुण हैं, किसी दूसरे व्यक्ति की कार में सफर कर रहे हैं, अचानक सड़क पर आपके सामने कोई दुर्घटना घट जाती है, आपके सहयोगी द्वारा सहायता करने से मना करने पर आप उस घायल व्यक्ति की किस प्रकार सहायता करेंगे, उस स्थिति का डेढ़ सौ शब्दों में वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर आपको सिचुएशन दे दी गई है, एक में आपको चित्र दे दिया गया है, इन दोनों में से भी किसी एक का जवाब देना है आपको, और ऊपर है कि परीक्षा के दिन या मीठी वाणी में से किसी एक का जवाब देना है। तो यहाँ पर आपके लिए ऑप्शन खुले हुए हैं चार, और उसमें से जवाब देना है आपको सिर्फ और सिर्फ एक का। तो यहाँ पर देखिए दो विषय में से एक करना है और यहाँ पर क और ख विषयों में से किसी एक पर लगभग डेढ़ सौ विषयों में अपनी भावाभिव्यक्ति दीजिए। तो चारों में से आपको कुल एक का ही जवाब देना है जिसके अंक पांच हैं। तो यहाँ पर चित्र के आधार पर भी आप लिख सकते हो, चित्र वर्णन कर सकते हो जैसा आपको चित्र में दिखाई दे रहा है। और दूसरा जैसा कि बताया कि आप सोलह साल के युवक हैं और आप कार में सफर कर रहे हो, जैसे आप दुर्घटना देखते हो, आपका साथी आपको मना कर रहा है, उसकी सहायता नहीं करनी, लेकिन आप उस घायल व्यक्ति की सहायता किस प्रकार करेंगे, मतलब आप सोचिए कि आप क्या-क्या कार्य कर सकते हो, इसके बारे में आपको डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है। प्रश्न संख्या बारह, काव्य खंड पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए अंकों के अनुसार उपयुक्त शब्दों में दीजिए। यहाँ पर कुल पांच अंक का प्रश्न है, प्रश्न संख्या बारह, लेकिन इसमें से दो प्रश्न दिए गए हैं। एक प्रश्न आपका तीन अंक का और दूसरा प्रश्न आपका दो अंक का। तो पहला प्रश्न देखिए, विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते, पंक्ति में विप्लव रव से कवि क्या स्पष्ट करना चाहते हैं? उत्तर देखिए इसका। देखो बच्चों, विप्लव का अर्थ क्या होता है? क्रांति, और सामाजिक क्रांति परिवर्तन के लिए होती है। एक ऐसा परिवर्तन जो समाज के कमजोर या जिनका फिर शोषण किया जाता है, ऐसे लोगों को एक नई दिशा देने में सक्षम होता है। छोटे ही हैं शोभा पाते, इसलिए कहा गया है क्योंकि क्रांति से समाज में पिछड़े लोगों को ही आगे बढ़ने का मौका मिलता है। जैसे कोई भी आंधी आती है तो जो बड़े-बड़े पेड़ होते हैं वो तुरंत गिर जाते हैं, लेकिन जो छोटे-छोटे पौधे होते हैं वो खिलखिलाते हैं, एक दूसरे की तरफ मुड़ते हैं, लेकिन फिर वापस सीधे खड़े हो जाते हैं, तो उन्हें कुछ भी नहीं होता है, कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। तो इसीलिए कहते हैं विप्लव रव से अर्थात क्रांति से छोटे ही हैं शोभा पाते, कि छोटों को ही फायदा होता है, अर्थात जो।
है। क्रांति जब होती है सबसे अधिक लाभ उसी वर्ग को ही होता है। इसी प्रश्न का दूसरा भाग देखिए, बगुलों के पंख कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। तो इसमें आप क्या लिखेंगे कि जो बगुलों के पंख कविता है वो उमा शंकर जोशी द्वारा रचित है और ये किस पर आधारित है? ये प्रकृति चित्रण पर आधारित है। इसका Hindi रूपांतरण किया श्री भोला भाई पटेल ने। इस कविता में कवि ने चित्रण के आधार पर संध्या के समय का ऐसा दृश्य बनाया है जिसमें बगुले अपने पंख फैलाकर आकाश में उड़ रहे हैं। बगुले उड़ रहे हैं, काले काले बादलों के ऊपर श्वेत श्वेत बगुले उड़ रहे हैं। तो कवि को यह दृश्य इतना मनमोहक लगता है कि सब कुछ भूलकर उसी में अटक जाते हैं और उसी प्राकृतिक सौंदर्य में खो जाना चाहते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, गद्य खंड पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। भक्ति के आ जाने से महादेवी अधिक देहाती कैसे हो गई? तो इसका जवाब आप क्या लिखेंगे कि भक्तिन का स्वभाव ऐसा था कि वह दूसरों को अपने मन के अनुसार बना लेती थी, लेकिन अपने संबंध में किसी भी प्रकार के परिवर्तन की कल्पना करना उसके लिए बिल्कुल भी संभव नहीं था। इसी कारण उसने लेखिका को भी अपने रंग ढंग में ढाल लिया था। लेखिका आज अधिक देहाती हो गई। लेखिका को मकई का रात का बना हुआ दलिया सवेरे मट्ठे से सौंधा लगता है। बाजरे के तिल लगे हुए रात के बने हुए पुए, जवार के भुने हुए भुट्टों से हरे दानों की खिचड़ी, सफेद महुए की लापसी बहुत अच्छी लगने लगती है। लेखिका जब अपने कपड़े धोती है तो उसे फैलाकर रखती है, लेकिन भक्तिन उसे तह करने के बहाने और अधिक सलवटों से भर देती है। और लेखिका को उसने बहुत सारी दंत कथाएं भी कंठस्थ करा दी हैं। इन्हीं सब बातों से लगता है कि भक्तिन के आ जाने से महादेवी अधिक देहाती हो गई हैं। इसी प्रश्न का दूसरा भाग देखिए, शिरीष की महिमा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो आप इसका क्या उत्तर लिखेंगे कि लेखक ने शिरीष के वृक्ष को एक अवधूत के समान बताया है। अवधूत मतलब होता है एक योगी के समान। शिरीष के फूल तो बहुत कमजोर होते हैं कि ये भंवरों का पद भी नहीं सहन कर सकते, लेकिन इसके फल होते हैं अत्यंत कठोर, जो कि एक नेता की भांति धकेले जाते हैं, जो टूटते नहीं हैं। शिरीष के वृक्ष बड़े और छायादार होते हैं, क्योंकि आंधी, तूफान, भयंकर गर्मी और लू में भी ये डटे रहते हैं। जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो शिरीष का वृक्ष ही एकमात्र ऐसा वृक्ष है जो पुष्पित और पल्लवित रहता है और घना और छायादार होने के कारण छाया भी प्रदान करता है, वो भी शीतलता वाली छाया। इसीलिए लेखक ने शिरीष की महिमा का वर्णन किया है। प्रश्न संख्या चौदह, वितान भाग दो पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए अंकों के अनुसार उपयुक्त शब्दों में दीजिए। पहला प्रश्न है, जूझ कहानी के आधार पर दत्ताजी राव का चरित्र चित्रण कीजिए।
दत्ताजी राव गांव के एक सम्मानित जमींदार हैं। कहानी के अनुसार उनके चरित्र की बहुत सारी विशेषताएं दिखाई गई हैं कि वे नेक दिल, उदार और रोबीले किस्म के इंसान हैं। जब लेखक की माँ और लेखक उनसे अपनी पढ़ाई के संबंध में बातचीत करने के लिए गए, उस समय उस उनकी हर बात को धैर्यपूर्वक सुना और सहायता करने का आश्वासन दिया। उन्होंने कहा कि तुम्हारे पिताजी को मेरे पास भेजना, और जब उसके पिताजी उसके पास आए तो बहुत रोब से उन्होंने कहा कि आनंदा की पढ़ाई बीच में नहीं छूटनी चाहिए, आनंदा की पढ़ाई में कोई बाधा नहीं आनी चाहिए, और लेखक के पिता को उनकी बात माननी ही पड़ी। दत्ताजी राव ने तो यहाँ तक कहा कि अगर तुम्हारे पिता तुम्हें पढ़ने के लिए ना भेजें तो सीधे मेरे पास चले आना। मतलब एक बार उन्होंने जो वादा कर लिया तो उसे पूरी निष्ठा के साथ वे निभाते भी थे। इसी प्रश्न का दूसरा भाग देखिए। मोहनजोदड़ो के अजायब घर में खुदाई के समय मिली कौन कौन सी चीजें रखी हुई हैं? जैसा कि पुस्तक में बताया गया है, अजायब घर छोटा ही है, जैसे किसी कस्बाई स्कूल की इमारत हो। सामान ज्यादा नहीं है। अहम चीजें कराची, लाहौर, दिल्ली और लंदन में है। खुदाई में जो चीजें मिली हैं वो लगभग संख्या में पचास हजार से ज्यादा ही हैं, जो कि सिंधु सभ्यता की झलक दिखाने के लिए काफी है, जिनमें है काला पड़ गया गेहूं, तांबे और कांसे के बर्तन, मोहरें, वाद्य, चाक पर बने विशाल मृदभांड, उन पर काले भूरे चित्र चौपड़ की गोटियां, दिए, मापतोल के पत्थर, तांबे का आईना, मिट्टी की बैलगाड़ी, दूसरे खिलौने, दो पाटन वाली चक्की, कंघी, मिट्टी के कंगन, रंग बिरंगे पत्थरों के मनकों वाले हार और पत्थर के औजार। वहां पर तैनात अली नवाज ने बताया कि कुछ सोने के गहने भी यहाँ पर हुआ करते थे जो कि चोरी हो गए। प्रश्न संख्या पंद्रह, जो कि व्याकरण पर आधारित प्रश्नोत्तर है, जिसमें से एक तीन अंक का है और दूसरा दो अंक का। पहला प्रश्न देखिए, यमक अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। यमक अलंकार जहां पर दो एक समान शब्दों का प्रयोग किया जाता है लेकिन दोनों का अर्थ अलग-अलग होता है, जैसे काली घटा का घमंड घटा। अब यहाँ पर बच्चों आपको स्पष्ट भी करना है कि यहाँ पर यमक अलंकार है तो कैसे है। आप ये बताएंगे कि एक तो काली घटा अर्थात बादलों की घटाओं के लिए प्रयोग किया गया है और दूसरी घटा अर्थात कम होना, कि काली घटाओं का घमंड कम हो गया। तो दोनों घटा शब्द हैं लेकिन एक समान शब्द है, लेकिन यहाँ पर दोनों का अर्थ अलग-अलग है, इसीलिए यहाँ पर यमक अलंकार है। दूसरा प्रश्न है, व्यंजन संधि की परिभाषा उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। व्यंजन संधि की आप परिभाषा क्या लिखेंगे कि जब व्यंजन का व्यंजन अथवा स्वर से मेल हो, अर्थात प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण व्यंजन हो और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण यदि व्यंजन या स्वर कोई भी हो तो वहां पर उनके मेल से जो विकार या परिवर्तन उत्पन्न होगा वहां पर व्यंजन संधि होगी। जैसे दिक जमा में अंबर बना दिगंबर।
प्रश्न संख्या सोलह आपकी नैतिक शिक्षा पुस्तक पर आधारित है। पहला प्रश्न है, जगदीश चंद्र बसु द्वारा विद्युत तरंगों पर किए गए शोध पर प्रकाश डालिए। ये प्रश्न आपका तीन अंक का है। इसके जवाब में आप क्या लिखेंगे? सन अठारह में बसु ने शॉर्ट रेडियो तरंगों की खोज की। इन्होंने पटसन के सूक्ष्म रेशों जैसी सूक्ष्म सामग्री से विद्युत तरंगों के ध्रुवण को ग्रहण करने वाले उपकरण बनाने में सफलता प्राप्त की। उन्होंने अपने प्रयोगों से यह सिद्ध कर दिया कि वायुमंडल में वायरलेस की तरंगों का अस्तित्व है। उन्होंने स्वनिर्मित उपकरणों से विद्युत तरंगों को दो कमरों की दीवार पार करके तीसरे कमरे में पहुंचाकर एक तोप व एक पिस्तौल चलाकर बारूद के ढेर में विस्फोट करके दिखाया। इसी प्रश्न का दूसरा भाग देखिए। लंदन के इंडिया हाउस में मदनलाल ढींगरा की मुलाकात किन किन भारतीयों से हुई? इसके जवाब में आप क्या लिखेंगे कि इंडिया हाउस के माध्यम से मदनलाल ढींगरा की मुलाकात वीर सावरकर, महादेव बापट, वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, हरनाम सिंह अरोड़ा, बीपीएस नैयर, गोविंद अमीन और गुडूरंग आदि क्रांतिकारियों से हुई, क्योंकि इनमें से बहुत से छात्र पढ़ाई से कहीं ज़्यादा क्रांति को महत्व देते थे और क्रांतिकारी गतिविधियों में संलग्न होने के कारण उनकी पढ़ाई तक छूट गई थी। यहीं पर हमारा प्रश्न पत्र समाप्त होता है। आशा है आपने संपूर्ण प्रश्न पत्र को बहुत ध्यानपूर्वक सुना होगा, उत्तरों को समझा होगा और आप इसे हल करने का प्रयास जरूर करेंगे। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और इसे अधिक से अधिक विद्यार्थियों तक पहुंचाने का प्रयास कीजिए ताकि सभी विद्यार्थी इसका लाभ उठा सकें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।